नागपुर में मंगलवार रात निर्माना धिन परडी कलमना फ्लाई ओवर का एक हिसाब बीच से तूट गया ये घटना खरीब रात 9 बजे के आसपास हुई राहत की बात ये है कि सालसे में कोई हताहत नहीं हुई है हादसे के वक्त ब्रीच के पास कोई मौजूद नहीं था रिपोर्ट्स के अनुसार कलमना रिंग रोड पर भरत नगर चौकी के नस्देक महाकाल कर सभग रहस्तित पुल के दो पिलर के बीच दस गरडर गिर गए थे पुलकर निर्माण नैशनल हाईवे अथौरिटी ऑफ इंडिया एन एच एई आई के तहट किया जा रहा है हादसे के सूचना पाकर सिटी पुलिस की टीम और नगर निगम की फायर और एमरजनसी सर्विस घटना स्थल पर पहुची पुलिस कमिशनर अमितेश कुमार ने कहा अगर एन एच एई आई शुकाय दर्च कराता है तो कारूनी कारवाई पर विचार किया जाएगा स्थानी पारशत प्रदिपोहा ने भी खटना स्थल पर पहुचे और उन्होंने बताया कि पुल का एक हिसा रात करीब 9 बच कर 20 मिनिट पर डह गया प्रत्यक्ष दर्शियों का कहना है कि हाथसे में कोई जन्हानी नहीं हुई क्योंकि फ्लाई ओवर के नीचे की सडग वाहनों की आवाजाही के लिए बन है कंस्ट्रक्शन वर्क में गति लाने के लिए ट्राफिक को बन रखा गया था सिर्फ फ्लाई ओवर के साथ लगी सर्विस रोड पर ही बाहनों को जाने की अनुमती है